नमस्कार दोस्तों, आप सभी का दोबारा स्वागत है मेरे YouTube channel money matters में। इस वीडियो में आपको share market में हो रहे फ्रॉडों के बारे में बताऊंगा, किस तरीके से आप उन फ्रॉड से बच सकते हैं। यही आज का सब्जेक्ट है। इस वीडियो में आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। एक्चुअली होता क्या है कि stock market में जो लोग नए आते हैं उनके पास कई कंपनियों से कॉल आते हैं और कॉल में वो बताते हैं कि आपको फला कंपनी आपको ज्यादा इन्वेस्टर रिटर्न दे सकती है, आप इसमें इन्वेस्ट कीजिए। इसी तरीके से कई जो नए लोग होते हैं वो इन कॉलों में के चक्कर में फंस जाते हैं। ये कंपनियां कुछ पेमेंट मांगती हैं और वो पेमेंट ये कर देते हैं, जिसमें काफी लोगों का काफी लंबा लंबा अमाउंट फंस चुका है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था, वो भी मैं आपको बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज इस चैनल को subscribe कर लें ताकि आपको share market और money matters से संबंधित वीडियो रेगुलर मिलते रहें और साथ में बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें ताकि सबसे पहले मेरे वीडियो आप तक पहुंचे। तो ठीक है, वीडियो का शुरू करते हैं। वीडियो में आपको बताता हूं होता क्या है कि जब आप किसी share market में जाते हैं तो share market में आपको एक डीमैट अकाउंट खुलवाना पड़ता है। और जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि जब आप डीमैट अकाउंट खुलवाते हैं तो आप एक कैंसिल चेक देते हैं। उस चेक में आपकी बैंक से संबंधित पूरी जानकारी बैंक के पास जाती है। उसी के साथ में आपको अपनी कस्टमर एक अपना मोबाइल नंबर देना पड़ता है, साथ में आपको एक अपनी ईमेल आईडी देनी पड़ती है। तो ये सारी कस्टमर जो आपकी इंफॉर्मेशन है, एक्चुअली ये आज की डेट में डाटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और मैं अपना आपको पर्सनल एक्सपीरियंस बताता हूँ। एक कंपनी है इंदौर की, money makers dot com. मैं बिल्कुल खुल के नाम ले रहा इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि मेरे साथ में फ्रॉड हुआ है और वो फ्रॉड कह सकते हैं आप, इसको कुछ भी कह सकते हैं। आपको जैसा एनालिसिस करना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। हुआ क्या था कि मैं share market में इन्वेस्टमेंट करना मैंने शुरू किया था। मेरे पास एक कॉल आया, उन्होंने मुझे बोला कि नहीं, आपको हम आप हमारी कंपनी की जो है मेंबरशिप लीजिए और हम आपको एक रेगुलर इनकम मंथली करेंगे। और उन्होंने मेरे को बोला कि आप पेमेंट कर दीजिए। मैं क्योंकि मैं एक्चुअली मैं उस टाइम पे कहीं जा रहा था तो मैं उनसे बोला बाद में कॉल करता हूँ। नहीं, उन्होंने बोला नहीं, आप तुरंत बात कर कीजिए, ये हमारी वन डे सर्विस, वो वन डे स्कीम है जिसमें आपको जो पचास हजार का या सात चालीस हजार का है वो क्या बोलते हैं, आपको रिड्यूस करके पांच हजार में वो सर्विस एक्टिवेट आपकी कर दी जाएगी। तो मैंने भी ट्रस्ट करके पांच हजार रुपए का पेमेंट कर दिया। उसके बाद मुझे सर्विस तो नहीं मिली, पर सर्विस के नाम पे मुझे बोला गया कि आपको कुछ एसएमएस आएंगे और एसएमएस आपको रिसीव होंगे, जिस एसएमएस में आप उस, उनको देख के काम करना है। मुझे कोई एसएमएस नहीं मिले। मैंने कंपनी को कॉल किया, कंपनी से मेरे पास फिर दोबारा कॉल आया। उन्होंने मुझसे बोला आपके पास एसएमएस नहीं आ रहे हैं तो हम आपकी सर्विस दोबारा एक्टिवेट कर देंगे, पर हमारे और एक्स्ट्रा प्लान है वो आप चूज कर लीजिए। तो मैंने बोला ठीक है, आप अपने एक्स्ट्रा प्लान बताइए। तो उन्होंने मुझे जो बताया था, उन्होंने बोला कि आप ये हमारा प्लान है एक लाख पचास हजार रुपए का, वो प्लान आप ले लीजिए और हम आपको डिस्काउंटेड रेट पे दे देंगे और इसमें आपको फिफ्टी परसेंट अभी देना है, फिफ्टी परसेंट बाद में देना है। और मुझसे पूछ रहे थे आप लगभग इतना कितना एक्सपेक्ट करते हैं कि मार्केट से मार्केट से ले सकते हैं। मैं बोला कि मैं एक लाख रुपए में शेयर में इन्वेस्ट कर रखा है और मुझे एक्सपेक्ट है कि मेरा महीने में ढाई से तीन हज़ार, पाँच हज़ार रुपये बन जाए, इतना ही काफ़ी है। उन्होंने बोला कि नहीं, इतना नहीं, आप जो एक लाख रुपए अगर आपने लगाए, हम इसको भी कम करा देंगे, आप इसमें से कीजिए, आधा पैसा आप विड्रा कर लीजिए और वो आप हमको पेमेंट कर दीजिए और बाकी जो पचास हज़ार से है, उससे हम आपको महीने के दस से पंद्रह लाख रुपए कमा के देंगे। तो मेरा सेकेंडरी तो क्वेश्चन तो मैं तो समझ चुका था कि एक्चुअली जो उन्होंने पाँच हज़ार रुपए मुझसे ले लिए मैं उसमें फंस चुका हूँ। तो मैंने इनसे क्रॉस क्वेश्चन किया, मैंने बोला अगर आपके पास इतनी ही इन्फॉर्मेशन है तो आपको कितनी सैलरी मिलती है? मतलब आपको कितनी, बीस हज़ार, पचालीस हज़ार, पचास हज़ार या एक लाख रुपए? अगर आपके पास इतनी इन्फॉर्मेशन है तो आप उस पैसे को इसी मार्केट में इन्वेस्ट कीजिए और आपको जो है अगर दस लाख रुपए बता रहे तो आपको एक लाख के हिसाब से तो बीस लाख रुपए आपका होगा, तो आपके पास आपको तो नौकरी करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो वो लोग समझ चुके थे कि मैं अब उनके जाल में फंसने वाला नहीं हूँ। अब हुआ क्या कि मेरे पास दोबारा एक कॉल आया, उन्होंने मुझसे ये बोला कि हमारे को money मेकर्स वालों ने आपका नंबर दिया है और आप उसमें कितना इन्वेस्ट कर चुके हैं, फंस चुके हैं और उसी उसमें जो आपका पैसा फंसा वो वो भी हम आपको निकालेंगे, आप हमारी मेंबरशिप ले लीजिए। मैंने उनसे क्लियर कट मना कर दिया, नहीं मुझे मेंबरशिप आपकी नहीं चाहिए और मैं इस तरीके से झांसे में नहीं फंसूँगा। तो आप खुद सोचिए। अब मैं आपको बता देता हूँ कि एक्चुअली होता क्या है, ये सब होता है नए इन्वेस्टर्स के साथ में, क्योंकि नए इन्वेस्टर्स जो आता है तो उसको एक ये रहता है कि मुझे एक मार्केट में कितना पैसा बनाना है, मुझे एकदम से पैसा बनाना है, बहुत सारा पैसा किस तरीके से बन सकता है, स्टॉक की knowledge नहीं होती है और छोटी मोटी टिप्स वगैरह होती है, किसी उसके फ्रेंड्स ने बता देता है, कोई फ्रेंड्स उसको रिफर कर देता है और कई कंपनियाँ उसको कॉल करती है। इसी तरीके से वो पैसे को सोचता है कि मैं इन शेयर्स में लगाऊँगा पैसा, मेरा पैसा तुरंत डबल या ट्रिपल हो जाएगा। और आपको मैं बता देता हूँ, अब चलते हैं कि ये फ्रॉड होते किस तरीके से हैं। ये फ्रॉड सबसे पहली बात होती है कि share market की सही से जानकारी न होने पर ये फ्रॉड होते हैं। अब फ्रॉड होते क्या है कि आपको इससे बचने के लिए सबसे बड़ी बात है तो आपको सबसे पहले share market की जानकारी लेना जरूरी है। ऐसे नहीं है कि आपने आज एक अकाउंट खोला और आपने शेयर जो भी है उठा के इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दिया और आप सोचेंगे नहीं मेरे को इसमें फायदा हो जाएगा, ऐसा नहीं है भाई। पैसे कमाने का कोई भी शॉर्टकट नहीं है, आप पैसे एकदम से नहीं बना सकते हो। पैसे बनाने के लिए आपको सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट ही करना पड़ेगा। एक तरीके से जो एकदम मतलब सिस्टमेटिक तरीका है वही तरीका चूज करना, बस कोई भी शॉर्टकट ऐसा नहीं है। अगर इस तरीके से कोई शॉर्टकट होता तो फिर तो आज जितने भी share market में इन्वेस्ट कर रहे हैं वो तो अरबपति हो जाते हैं। अगर देखो बता बताऊँ आपको मैं, तीन तरीके हैं फ्रॉड करने के। एक पंप एंड डंप स्कीम है, ये भी एक फ्रॉड स्कीम होती है। दूसरी एडवाइजरी कंपनियों की टिप्स होती है और तीसरी होती है किसी अच्छी खासी कंपनी जो ब्रोकरेज हाउस है उसके नाम पे आपके पास और आते हैं, या फिर आपने जिसका अकाउंट खुला रखा उसके। तो आपको मैं बता दूं पंप एंड डंप में क्या होता है। पंप एंड डंप में क्या होता है कि जैसे कि आपके पास कुछ किसी ने कॉल करके आपको बताया कि नहीं हम आपको इस तरीके से एक शेयर हम खरीदवाएँगे और वो आपको पैसा अच्छा बना के देगा, तो उसमें वो करते क्या है, पहले ही उस कंपनी के गिरे हुए रेट पे किसी भी घटिया कंपनी के आप शेयर लेके रख लेते हैं वो लोग अच्छी खासी क्वांटिटी में। उसके बाद वो अपने मान लीजिए एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, उन्होंने सौ लोगों को एक कॉल दिया कि नहीं हम आपको एक कॉल दे रहे हैं और इस कॉल में आपका पैसा बन जाएगा।
तो अब वो क्या करते हैं, वो सौ लोगों को वही चीज खरीदवाना शुरू कर देते हैं और वो चीज वो खरीदवाते हैं। इसी तरीके से मैसिव लेवल पे वो चीज वो मतलब जितने भी सौ लोग, हजार लोग, जो भी कस्टमर है, उनके नए पुराने और आने वाले सारे कस्टमर को वही रिकमेंड करते हैं। और होता क्या है कि जब उसका धीरे धीरे रेट बढ़ना शुरू हो जाता है, जब बढ़ता है तो आपको लगता है कि नहीं तो कंपनी जाएगी, और आप क्योंकि नए इन्वेस्टर्स होते हैं या फिर मान लिया पुराने भी हैं तो भी आप अगर पुराने हैं तो, तो आपको पता होती है चीजें कि, कि ऐसा पॉसिबल है नहीं। तो उस कंडीशन में वो उस शेयर का रेट बढ़ना शुरू हो जाता है। और वहीं पे जो जिन लोगों ने जो फ्रॉड करने वाले लोग होते हैं, उन जिन्होंने नीचे रेट पे खरीदा होता है शेयर, वो अपना पैसा एक उनका एक बना के रखते हैं कि इस जगह पे मेरे को इस शेयर से आउट हो जाना है, एग्जिट ले लेना है। वहां पे वो एग्जिट ले लेते हैं और वो अच्छी खासी क्वांटिटी में शेयर सेल करके निकल जाते हैं और उसके बाद उस शेयर का रेट डाउन होना शुरू हो जाता है और आप लोग शॉर्ट सेलिंग का शिकार हो जाते हैं, आप उसमें फंस जाते हैं। तो ये होता है नंबर, ये पहली है पंप एंड डंप में। दूसरा होता है एडवाइजरी ट्रिप। अब एडवाइजरी ट्रिप क्या होती है, टिप्स क्या होती है? एडवाइजरी कंपनी, कई एडवाइजरी कंपनी है। मैं यहाँ बिल्कुल सिटी का नाम मेंशन करना चाहूंगा। इंदौर सिटी हो गई, अहमदाबाद सिटी हो गई, बेंगलोर सिटी हो गई। यहाँ से आपको सबसे ज्यादा कॉल आएंगी और सेवन थ्री नंबर से जो भी कॉल आ रही है लगभग लगभग मैक्सिमम कॉल्स, उसमें ये तो आपको पक्का पता, पता होना चाहिए कि सेवन थ्री से शुरू नंबर शुरू हो रहे हैं वो इंदौर से मैक्सिमम होते हैं। मैं ये नहीं बोलता हूँ हंड्रेड परसेंट होते हैं, मैक्सिमम नंबर इंदौर के होते हैं। और इंदौर के और ये इनका फर्म से आपको एक कॉल आएगा, आपको बोला जाएगा वही जो मैंने आपसे पहले बताया था, जैसा कि मेरे साथ हुआ था। तो उस कंडीशन अब उसको उसको दूसरे वो तो हो ही गया। अब इन कंपनियों का फंडा क्या होता है, वो फंडा मैं आपको बताता हूँ। इनका फंडा होता है जैसे कि इन्होंने अभी सौ लोगों को बोल दिया कि आप किसी एक शेयर पर्टिकुलर शेयर को खरीदिए, ठीक है। और सौ में से अब ये क्या होता है कि अभी इन्होंने सौ को बोला है तो हो सकता है वो शेयर बढ़ा या फिर नहीं बढ़ा। अगर वो बढ़ गया तो, तो सौ इसकी मेंबरशिप ले लेंगे और फिर वो आगे जो भी इसमें होगा आपका पैसा फंसाएंगे और जो भी नेक्स्ट में होगा वो वो फंस गए एक तरीके से। और इनका दूसरा फंडा ये होता है कि ये सौ लोगों में से पचास लोगों को एक ही शेयर को खरीदने के, एक को बेचने की सलाह देते हैं, पचास को बेचने बिकवाते हैं, पचास को खरीदवाते हैं। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि जिन जिनका पचास का अगर ये ऊपर गया तो जो बेचने खरीदने वाले हैं वो राइट हैं, और नीचे गया तो बेचने वाले राइट हैं। तो पचास तो इनके हो गए। उसके बाद नेक्स्ट जब लेवल होता है इनका होता है कि उस पचास में से फिर ये पच्चीस को किसी एक पर्टिकुलर शेयर को खरीदने को और पच्चीस को बेचने का सलाह देते हैं। तो होता क्या उसमें भी फिफ्टी परसेंट ये सही होते हैं, क्योंकि वो तो, कि तो बढ़ेगा या घटेगा। तो जो पच्चीस परसेंट सही हो, हो जाते हैं तो वो इनके पक्के कस्टमर बन जाते हैं। वो सोचते हैं कि नहीं इनकी तो हंड्रेड परसेंट कॉल्स एकदम सही है। और ये कंपनियां दावा भी करती हैं कि हमारी अस्सी से नब्बे परसेंट हमारी कॉल्स जो है निन्यानवे सौ परसेंट तक ही अपनी दावा करते हैं, अस्सी नब्बे परसेंट तक तो ये बोलते ही हैं कि हमारा हर हाल में अस्सी नब्बे परसेंट तक। और जो इस तरीके से दो स्कीम्स में इनके ले चुके होते हैं तो उनको लगता है कि नहीं इनकी कॉल्स तो बहुत सही आती हैं, तो वो इनके जाल में बिल्कुल फंस जाते हैं और वो इनको अपना पैसा दे देते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि एक जगह पे जब मैं एक फोरम के ऊपर था, उस फोरम में मैंने जब इस चीज के जो मेरे साथ फ्रॉड हुआ था उसका डिस्कशन किया था, तो एक ने मुझसे बोला था कि एक जो कंपनी है उसने मेरे से चार लाख रुपए ले लिए हैं।
अब सोचिए वो बंदा चार लाख रुपए देने के बाद इस कंपनी में फंसा हुआ था और बोल रहा था कि जब मैं उनसे, और इनके आपको बता देता हूँ, जिस टाइम पे ये आपको इससे पैसा लेंगे उस टाइम अपनी क्लॉज बताएंगे नहीं, जिस टाइम ये आपसे पैसा निकाल, आप इनसे पैसा अपना मांगोगे उस टाइम ये बोलेंगे आपने हमारा क्लॉज नहीं पढ़ा, हमारे में रिफंड का कोई ऑप्शन ही नहीं है, आप हमारी सर्विस ही ले सकते हैं। और वो सर्विस चाहे आपको प्रॉफिट कराए चाहे नुकसान कराए, फिर ये आ जाते हैं अपने ये जो अस्सी परसेंट अगर इन्होंने बोला है तो बीस परसेंट वाले ब्रैकेट में जाके बच जाते हैं, बोलते हैं बीस परसेंट तो कॉल हो जाते हैं। आपको मैं बता देता हूँ, अभी मार्केट के अंदर में कोई भी कितना ही बड़ा एक्सपर्ट हो वो ये नहीं बता सकता है कि पर्टिकुलर स्टॉक ऊपर ही ऊपर जाएगा या फिर नीचे ही जाएगा। अगर इस तरीके से किसी को पता होता तो वो अपना पूरा घर बार बेच के उस स्टॉक में लगा के पैसा और अप लेके और पूरा निकल जाता। ऐसे ऐसे इन्वेस्टर बैठे हुए हैं। ये तो हमारे अगर वारेन बफेट की बात करें या फिर अगर हमारे इंडियन मार्केट के वारेन बफेट जिन राकेश झुंझुनवाला हो गए और भी कई हैं, अगर इन शंकरलाल जी हैं, अगर इन लोगों का नाम ले तो ये भी बिल्कुल परफेक्ट नहीं होते हैं कि ये मार्केट किस तरफ मूव करेगा। इवन आपको मैं बता दूं कि आप अगर जी टीवी या ई टी नाउ और या फिर सी एन बी सी आवाज ये भी अगर देखते होंगे, इन चैनल्स पे के ऊपर भी जो आते हैं उनकी कॉल्स भी नहीं पूरी की पूरी फिट हिट होती हैं, वो भी लास्ट में बोलते हैं मेरे वो, जो भी है स्टॉप लॉस हमारा ट्रिगर कर गया। तो ये होता है मार्केट में, कोई भी परफेक्ट नहीं, no one is perfect in the market. तो ये आपको पता चले। अब तीसरा क्या होता है, तीसरे टाइप का फ्रॉड आपको बता देता हूँ, वो होता है किसी भी नामी ग्रामी कंपनी के नाम से कॉल भेजना, आपको एसएमएस करते हैं लोग। जैसे कि मेरे पास अभी रेलिगेयर ब्रोकरेज हाउस का अकाउंट है, या फिर मेरे पास अभी एंजल ब्रोकर, आपके पास एंजल ब्रोकिंग का है, या फिर थर्ड पर्सन के पास जीरोधा का है। तो ये क्या करेंगे कि ये एक एसएमएस जनरेट करेंगे जिसमें ये बोल देंगे कि फला कंपनी को आप बाई कीजिए, सीएमपी ये है और ये आपका स्टॉप लॉस और ये आपका टारगेट। और वो क्या करते हैं, आपको ये लगेगा कि नहीं नहीं ये तो मेरे ही जो जिस कंपनी का मैंने डीमेट अकाउंट ओपन कर रखा है उसी कंपनी का एसएमएस है, आप उसके ऊपर काम कर जाते हैं। और ये वही जैसे फर्स्ट में बताया था मैंने कि ये लोग अपना खरीद के बैठे होते हैं और आपको उसमें फंसा देते हैं। तो इसलिए अगर share market में आपको बचना है तो सबसे बड़ी बात है कि आप जिस कंपनी में निवेश कर रहे हैं उस कंपनी के बारे में पूरी डिटेल्स कीजिए, रिसर्च कीजिए, उसके बाद ही एक्टिवेट कीजिए, उसको कंपनी को बाई कीजिए। और दूसरा होता है कि अगर आपको इस तरीके से एसएमएस आते हैं तो इवन मैं बताता हूँ, जी बिजनेस के जो एंकर हैं जो है उन्होंने खुद एक्सेप्ट किया है कि उन्होंने एक प्रोग्राम भी चलाया था, आपने अगर किसी ने देखा होगा कि ये एसएमएस रुकते नहीं है, जबकि वो उस बंदे को, अनिल सिंघवी जैसे बंदे को पास भी ये मैसेज आते हैं। वो खुद उन्होंने बोला कि यार जब मेरे पास आते हैं तो आम जो निवेशक है उसके पास तो जाते जाते ही होंगे, तो इसमें क्या है। तो ये सबसे बड़ी बात है कि अगर आपको इस तरीके से एसएमएस आ रहे हैं तो आप डीएनडी सर्विस को एक्टिवेट कर सकते हैं। और मार्केट में कोई भी भाई साहब शॉर्टकट नहीं है पैसा कमाने का। अगर आपको जिसे इन्वेस्ट स्टॉक में इन्वेस्ट करना है तो उस इन्वेस्ट स्टॉक के बारे में पक्का रीड कीजिए, क्योंकि कोई भी स्टॉक इन्फोसिस नहीं होता है, कोई भी स्टॉक रिलायंस नहीं होता है, कोई भी टीसीएस नहीं होता है, कोई भी आईसीआईसीआई बैंक नहीं है, एसबीआई नहीं है कि जिसमें आंख बंद करके आप पैसा लगा सकते हैं। इन छह स्टॉक्स को जो मैंने आपको बताया है, एल हो गया इसमें सातवां, और भी है टेक महिंद्रा वगैरह, इन स्टॉक्स में तो आप आंख बंद करके लगाइए। पर आंख बंद करने का मतलब ये नहीं है कि आपने पैसा डाल दिया और छोड़ दिया। इनको भी अगर वॉच करना, हाँ अगर आपको लगता है कि नहीं stock market मेरी समझ से बाहर है, तो सबसे बेटर है जो भी आपके पास अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है, आप घाटे में है, तो अपना पैसा समेटिए और म्यूचुअल फंड्स के थ्रू मार्केट में पैसा डालिए। म्यूचुअल फंड्स का पैसा भी एक फंड मैनेजर होता है जो आपका मेंटेन करता है, वो आपका पैसा मार्केट में डालता है और उसको knowledge होती है कि कौन सा शेयर बढ़ेगा कौन से घटेंगे। इसके लिए मैंने आपको इससे पहले एक वीडियो बनाया था कि म्यूचुअल फंड से निकले शेयर्स, तो उसमें उस वीडियो मैंने बताया थे कौन से शेयर्स हैं जो लगभग हर म्यूचुअल फंड्स में आपको मिल जाएंगे। आप वो मेरा वीडियो पक्का देखिए, उस वीडियो में जो शेयर्स मैंने रिकमेंड किए हुए, अगर उसमें आप आंख बंद करके भी पैसा लमसम हर महीने लगाते चलते हैं तो लास्ट में जो आपको रिटर्न मिलेगा वो आपको इतना अच्छा लगेगा कि हाँ, और ये आप नहीं बोलेंगे किसी की share market खराब जगह है, मार्केट बहुत अच्छी जगह है, यहाँ पैसा बनता है और लोग डूबते भी हैं। डूबते वही लोग हैं जो इस, इस तरीके से फ्रॉड्स में आते हैं या फिर जल्दी शॉर्टकट चाहते हैं पैसा बनाने के लिए। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को ना भूलें। और इस शेयर को, इस वीडियो को इतना शेयर करें ताकि और लोग जो है फ्रॉड में ना फंसे। धन्यवाद।